इस वीडियो में हम जानेंगे का, के, की और की के प्रयोग के बारे में। तो आइए देखते हैं कि का, के, की और की का प्रयोग कहाँ और किस प्रकार किया जा सकता है। सबसे पहले हम देखते हैं का का प्रयोग, और इसके नियम कुछ इस प्रकार हैं। का का प्रयोग पुल्लिंग शब्दों के लिए होता है। उदाहरण देखते हैं, यह रीमा का घर है। यहाँ पहला शब्द रीमा स्त्रीलिंग है और दूसरा शब्द घर पुल्लिंग है। का का प्रयोग करते समय हमें उस शब्द का लिंग देखना है जो का के बाद प्रयोग किया जाएगा। उदाहरण है, यह रीमा का घर है। यहाँ हमें दूसरे शब्द घर का लिंग देखना है जो पुल्लिंग है। अन्य उदाहरण देखते हैं, नीम का पेड़, रीमा का भाई, रोहन का बस्ता। अब आप यहाँ देखेंगे कि का के बाद जो शब्द प्रयोग किए जा रहे हैं, पेड़, भाई, बस्ता, ये सभी पुल्लिंग हैं। का से पहले का शब्द हमें नहीं देखना है, वो स्त्रीलिंग भी हो सकता है और पुल्लिंग भी हो सकता है, लेकिन का के बाद जो शब्द प्रयोग किया जा रहा है उस शब्द को हमें देखना है कि वह स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। अगर वह पुल्लिंग है तो हमें का का प्रयोग करना है। नीम का पेड़, अगर यहाँ पर हम शब्द का प्रयोग करते निबौली, तो निबौली शब्द स्त्रीलिंग है तो हम यहाँ का का प्रयोग नहीं कर सकते थे। ऐसे ही रीमा का भाई, भाई शब्द पुल्लिंग है इसलिए हमने का का प्रयोग किया। अगर हम यहाँ करें बहन, तो बहन स्त्रीलिंग है और स्त्रीलिंग शब्द के लिए हम का का प्रयोग नहीं कर सकते। तो आपको समझ में आ गया होगा कि का का प्रयोग हमेशा पुल्लिंग शब्दों के लिए किया जाता है और हमें लिंग उस शब्द का देखना है जो का के बाद प्रयोग किया जाना है। अब हम देखेंगे कि के का प्रयोग हम कब और कहाँ कर सकते हैं। के का प्रयोग बहुवचन और आदर सूचक शब्दों के लिए होता है। उदाहरण देखते हैं, रीमा के कपड़े। यहाँ हम देख रहे हैं कि कपड़े शब्द बहुवचन है इसलिए हम के का प्रयोग करेंगे। यहाँ पहला शब्द रीमा एक वचन है और दूसरा शब्द कपड़े बहुवचन है, इसलिए यहाँ के का प्रयोग किया जाएगा। हमें पहला शब्द नहीं देखना, हमें ये देखना है कि हमें के के बाद जो प्रयोग करना है वो शब्द जो है वह बहुवचन होना चाहिए।
दूसरा उदाहरण हम देख रहे हैं रीमा के पिताजी। यहाँ रीमा एक वचन है और पिताजी भी एक वचन है, लेकिन पिताजी शब्द आदर सूचक है। यहाँ पहला शब्द रीमा है और दूसरा शब्द पिताजी आदर सूचक है। दोनों ही शब्द एक वचन है, लेकिन पिताजी शब्द यहाँ पर आदर सूचक है, इसलिए यहाँ के का प्रयोग किया गया है। अन्य उदाहरण देखते हैं। रीमा के दोस्त, भारत के खिलाड़ी, गुड़गांव के लोग। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि ये सभी शब्द बहुवचन हैं, दोस्त, खिलाड़ी, लोग, ये सभी शब्द बहुवचन हैं, इसलिए यहाँ पर के का प्रयोग किया गया है। की का प्रयोग, अब इसके नियम देखते हैं। की का प्रयोग स्त्रीलिंग शब्दों के लिए होता है। की का प्रयोग संज्ञा के बाद होता है। उदाहरण देखते हैं। रोहन की बहन, यहाँ पहला शब्द रोहन संज्ञा है और दूसरा शब्द बहन संज्ञा है लेकिन स्त्रीलिंग है। पहला शब्द स्त्रीलिंग भी हो सकता है और पुल्लिंग भी हो सकता है, लेकिन शब्द संज्ञा होना चाहिए और दूसरा शब्द हमेशा स्त्रीलिंग होना चाहिए, तभी हम की का प्रयोग करेंगे। की का प्रयोग करते समय हमें उस शब्द का लिंग देखना है जो की के बाद प्रयोग किया जाएगा और देखना है कि की से पहले वाला शब्द संज्ञा हो। अन्य उदाहरण देखते हैं। लोहे की जंजीर, यहाँ हमें दूसरे शब्द का लिंग देखना है। दूसरा शब्द जंजीर स्त्रीलिंग है, इसलिए यहाँ की का प्रयोग किया गया है। अगर यहाँ पर होता शब्द होता दरवाज़ा, तो दरवाज़ा शब्द पुल्लिंग था, तो यहाँ हम की का प्रयोग नहीं कर सकते थे, तब हम कहते लोहे का दरवाज़ा। ऐसे ही पहले उदाहरण में रोहन की बहन है, बहन शब्द स्त्रीलिंग है, इसलिए हमने यहाँ की का प्रयोग किया है। लेकिन अगर यहाँ पर पुल्लिंग होता, पुल्लिंग शब्द होता भाई, तो यहाँ पर हम प्रयोग करते रोहन का भाई। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ की शब्द का प्रयोग करने के लिए हमें यह देखना है कि की के बाद प्रयोग किए जाने वाला शब्द स्त्रीलिंग हो और जो की से पहले वाला जो शब्द है वह हमेशा संज्ञा होना चाहिए। अब हम देखेंगे की का प्रयोग हम कहाँ और कैसे कर सकते हैं। की का प्रयोग दो वाक्यों या उपवाक्यों को जोड़ने के लिए किया जाता है। इसका दूसरा नियम है की का प्रयोग क्रिया के बाद ही किया जाता है। उदाहरण देखते हैं।
वह घर से निकला ही था कि वर्षा शुरू हो गई। अब आप यहाँ ध्यान दें कि ये दो वाक्य हैं, वह घर से निकला ही था, वर्षा शुरू हो गई। दो वाक्य हैं, इन दोनों वाक्यों को जोड़ने के लिए कि का प्रयोग किया गया है। और दूसरा नियम है कि का प्रयोग क्रिया के बाद किया जाता है। तो आप यहाँ देख रहे हैं यह क्रिया है, निकला ही था क्रिया है और क्रिया के बाद प्रयोग किया गया है कि। अन्य उदाहरण देखते हैं। उसने कहा कि वह नहीं आएगा। उसने सोचा था कि वह समय पर पहुंच जाएगा। माँ ने समझाया था कि शरारत मत करना। यहाँ आप सभी वाक्यों में देखेंगे कि कि से पहले वाले जो शब्द हैं वे सभी क्रिया शब्द हैं। तो आप ध्यान रखेंगे कि कि का प्रयोग हमेशा क्रिया के बाद ही होगा। वह घर से निकला ही था, निकलना क्रिया है। उसने कहा, कहा क्रिया है। उसने सोचा था, क्रिया है। माँ ने समझाया था, समझाया था क्रिया है। जितने भी वाक्य आप देख रहे हैं कि से पहले प्रयोग किए जाने वाले सभी शब्द क्रिया शब्द हैं। तो आइए अब हम इन नियमों को दोहराते हैं। का की का प्रयोग वाक्य में का की के बाद आने वाले शब्द के लिंग के अनुसार होता है। के का प्रयोग वाक्य में के के बाद आने वाले शब्द के वचन के अनुसार और आदर सूचक शब्दों के लिए होता है। का का प्रयोग पुल्लिंग शब्दों के लिए होता है। की का प्रयोग स्त्रीलिंग शब्दों के लिए होता है। की का प्रयोग संज्ञा के बाद होता है। की का प्रयोग दो वाक्यों या उपवाक्यों को जोड़ने के लिए किया जाता है। की का प्रयोग क्रिया के बाद किया जाता है। तो आशा है कि आप सब समझ चुके होंगे कि का, के, की और कि का प्रयोग हम कब, कहाँ और कैसे कर सकते हैं।
मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।